Welcome on Rishabh IAS Academy. जैसा कि आप जानते हैं कि हमने UPSC Prelims 2022 को टारगेट रखते हुए एक सीरीज शुरू करी थी जिसमें आपको 10 क्वेश्चन डेली मिलते हैं और हमारा टारगेट था 1000 प्लस क्वेश्चन कराने का, ठीक है। तो आज उसका डे 3 है। इससे पहले दो वीडियो आ चुके हैं सीरीज के, अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक आपको मिल जाएंगे। और अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है RISHABH IAS ACADEMY तो कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि हरित रणनीतिक साझेदारी यानी कि ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हाल ही में चर्चा में रही, यह निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की द्विपक्षीय साझेदारी है? ऑप्शन है A Denmark, B Estonia, C Spain या डी आइसलैंड। तो इसका उत्तर है ए, ठीक है, डेनमार्क। यानी कि हरित रणनीतिक साझेदारी जो है सितंबर 2020 में भारत और डेनमार्क दोनों देश के बीच ये हुई थी, ठीक है। तो हमारा दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हाल ही में मानवता की यूनेस्को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत, जिसे इंग्लिश में इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज बोलते हैं, के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला एशिया का पहला त्योहार बन गया है, ठीक है। तो यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला एशिया का पहला त्योहार निम्नलिखित में से कौन सा बन गया है? तो इसके ऑप्शन है A Durga Puja, B Chhath Puja, C Thaipusam महोत्सव या डी हॉर्नबिल महोत्सव। तो इसका आंसर है ए। हाल ही में कोलकाता की दुर्गा पूजा को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की यूनेस्को की प्रतिनिधि सूची में अंकित किया गया है, ठीक है। और मानवता की यूनेस्को के ये जो इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला यह एशिया का पहला त्योहार बन गया है दुर्गा पूजा, ठीक है। और दुर्गा पूजा क्या है? तो दुर्गा पूजा 5 दिवसीय त्योहार, त्योहार है जो 9 दिवस के जो नवरात्रि होते हैं, आप जानते होंगे, नवरात्रि उत्सव की 5वीं रात से शुरू होता है ये दुर्गा पूजा और ये 10वें दिन यानी 10वीं को समाप्त होता है, ठीक है। अगला है हमारा तीसरा क्वेश्चन, प्राय समाचारों में रहा चीन का सिंजियांग प्रांत निम्नलिखित में से कौन से देशों से घिरा हुआ है? ऑप्शन है 1 तजाकिस्तान, 2 रूस, 3 किर्गिस्तान और 4 कजा, कजाकिस्तान। तो आपको इसके ये कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है, इनमें किन किन देशों से घिरा हुआ है। ऑप्शन ए केवल 1 और 2, ऑप्शन बी केवल 2 और 3, ऑप्शन सी केवल 3, ऑप्शन डी 1 2 3 4, ठीक है।
तो इसका उत्तर है डी, यानी कि इन चारों से ही चीन का सिंजियांग प्रांत घिरा हुआ है। तो जो कोई राज्य अगर सुर्खियों में है और इतने देशों से घिरा हुआ है तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका, ठीक है। तो सिंजियांग सिंजियांग तकनीकी रूप से चीनी भूभाग में एक स्वायत्त क्षेत्र है। इसका सबसे बड़ा क्षेत्र खनिजों में समृद्ध तथा भारत, पाकिस्तान, रूस और अफगानिस्तान सहित आठ देशों के साथ ये सीमा साझा करता है। तो ये आप समझ गए होंगे कि कितना इंपॉर्टेंट आपका एक क्षेत्र है या एक जगह है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, तो निम्नलिखित में से कौन से परिशुद्ध कृषि की विशेषता है? ठीक है, परिशुद्ध कृषि यानी प्रिसीजन एग्रीकल्चर, ठीक है। तो ये उसकी विशेषता बतानी है आपको। एक, उच्च कृषि उत्पादकता, दो, फसल उत्पादन में अधिक रासायनिक अनुप्रयोग और तीन, जल संसाधनों का कुशल उपयोग। तो ये तीन स्टेटमेंट है, आपको बताने हैं कि परिशुद्ध कृषि की विशेषताओं में इनमें से कौन-कौन से सही हैं। तो ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन, डी एक दो तीन। तो इसका आंसर है सी, यानी कि केवल एक और तीन, यानी कि जो आपकी दूसरी स्टेटमेंट है कि फसल उत्पादन में अधिक रासायनिक अनुप्रयोग, यानी कि रासायनिक जो आपका खाद है या जो आपके कीटनाशक है, इनका अधिक अनुप्रयोग इसमें नहीं होता है, सही है। तो परिशुद्ध कृषि के अंतर्गत sensor, remote sensing, deep learning और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तथा इंटरनेट ऑफ थिंग्स में हुए विकास को व्यवहार में लाकर दक्षता एवं पर्यावरणीय निरंतरता का संवर्धित उपयोग कर मृदा, पौधों एवं पर्यावरण की निगरानी के माध्यम से कृषि उत्पादकता बढ़ाने पर चर्चा करता है, ठीक है। तो ये परिशुद्ध कृषि के बारे में ये इसकी एक जानकारी थी। और इसके लाभ की बात करें परिशुद्ध कृषि की, प्रिसीजन एग्रीकल्चर की, तो ये कृषि उत्पादकता को बढ़ाती है, मृदा के क्षरण को रोकती है, फसल उत्पादन में रासायनिक अनुप्रयोग को कम करती है, ठीक है, और जल संसाधनों का कुशल उपयोग करती है, गुणवत्ता, मात्रा और उत्पादन की कम लागत के लिए आधुनिक कृषि पद्धतियों का प्रसार करती है, किसानों की सामाजिक आर्थिक स्थिति में बदलाव लाती है। तो ये इसके कुछ लाभ थे, यानी कि जो परिशुद्ध कृषि है इसमें हम जो टेक्नोलॉजी है उसे अपनाकर इसे पर्यावरण के लिए अनुकूल बना रहे हैं, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये स्टेटमेंट है, गोवा भौगोलिक रूप से पश्चिमी घाटों द्वारा दक्कन उच्च भूमि से अलग है, ठीक है, पश्चिमी घाट द्वारा दक्कन भूमि से अलग है। दूसरी स्टेटमेंट है, कोटिगाओ वन्यजीव अभयारण्य गोवा में स्थित है। और तीसरी स्टेटमेंट है, गोवा की आधिकारिक भाषा कोंकणी आठवीं अनुसूची में शामिल है। तो ये तीन स्टेटमेंट है, आपको बतानी है कि गोवा के संदर्भ में कौन-कौन सी इनमें से सही है, सही है। तो लिखा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है। ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक, डी एक दो तीन, ये तीनों, ठीक है। तो इसका आंसर है डी, यानी कि ये तीनों स्टेटमेंट ही गोवा के बारे में सही हैं। गोवा भारत के दक्षिण पश्चिमी तट पर कोंकण के रूप में जाने जाने वाले क्षेत्र में स्थित है और भौगोलिक रूप से दक्कन उच्च भूमि से पश्चिमी घाट द्वारा, जो आपका वेस्टर्न घाट है, उसके द्वारा ये अलग होता है, ठीक है। और इसकी आधिकारिक भाषा कोंकणी है जो कि आठवीं अनुसूची में शामिल है। तो इसके वन्यजीव अभयारण्य और राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभयारण्य, महादेवी वन्यजीव अभयारण्य, नेत्रावली वन्यजीव अभयारण्य, कोटिगांव वन्यजीव अभयारण्य और भगवान महावीर अभयारण्य, ये सब गोवा में ही स्थित है, ठीक है। अब है हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाल ही में चर्चा में रही स्माइल योजना निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा तैयार की गई है? तो ऑप्शन है ए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, बी अल्पसंख्यक मामले के मंत्रालय, सी महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, डी गृह मंत्रालय। तो इसका उत्तर है ए, यानी कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के अंतर्गत है स्माइल योजना। अब ये क्या है? तो भिखारियों और ट्रांसजेंडरों के लिए मौजूदा योजनाओं के विलय के बाद यह एक नई योजना है आपकी स्माइल योजना। योजना राज्य और संघ राज्य क्षेत्र यानी यूनियन टेरिटरी की सरकारों और शहरी स्थानीय निकायों के पास उपलब्ध मौजूदा आश्रय गृहों के उपयोग के लिए भिक्षावृत्ति में लगे व्यक्तियों के लिए पुनर्वास सुनिश्चित करती है। और इस योजना के केंद्र में बड़े पैमाने पर पुनर्वास, चिकित्सा सुविधाओं का प्रवास, प्रावधान, परामर्श, बुनियादी दस्तावेज, शिक्षा, कौशल विकास आदि हैं, ठीक है। और यह योजना जैसा कि मैंने बताया कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा तैयार की गई है। अब है हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो इसमें दो स्टेटमेंट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेईस मानव तस्करी और जबरन श्रम पर रोक लगाता है। और दूसरी स्टेटमेंट है, पलेर्मो कन्वेंशन मानव तस्करी से संबंधित है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। तो इसका आंसर है सी, एक और दो दोनों, यानी दोनों स्टेटमेंट ही सही है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेईस मानव तस्करी और जबरन श्रम पर रोक लगाता है और ये जो पलेर्मो कन्वेंशन है ये मानव तस्करी से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर एट, प्राय चर्चा में रहने वाला ब्लू हार्ट कैंपेन किससे संबंधित है? ए मानव तस्करी से लड़ने के लिए वैश्विक जागरूकता बढ़ाने की पहल से, बी अवैध ड्रग्स से समाज के सामने आने वाली चुनौती के बारे में जागरूकता से, सी एचआईवी प्रभावित लोगों का समर्थन करने के लिए अभियान से, या डी अल्पकालिक गरीबी और कठिनाई को कम करने से, ठीक है।
ब्लू हार्ट कैंपेन। तो इसका उत्तर है ए, यानी मानव तस्करी से लड़ने के लिए वैश्विक जागरूकता बढ़ाने की पहल से। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। तो ये एक टाइगर रिजर्व के बारे में तीन स्टेटमेंट है, आपको बताना है कि ये जो तीनों स्टेटमेंट है किस टाइगर रिजर्व के बारे में है, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट है इसकी सीमा भूटान के अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ लगती है। दूसरी, टाइगर रिजर्व के वन मुख्य रूप से नम उष्णकटिबंधीय प्रकार के हैं। तीसरी, संकोश, रेदक, जयंती, चुरनिया इससे होकर बहने वाली नदियां हैं, ठीक है। तो उपयुक्त कथन भारत के निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व से संबंधित है? A Buxa tiger reserve, B Dampa tiger reserve, C Pilibhit tiger reserve या डी दुधवा टाइगर रिजर्व। तो इसका उत्तर है A Buxa tiger reserve. Buxa tiger reserve Paschim Bengal के जलपाईगुड़ी जिले में स्थित है और ये वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में भारत के पंद्रहवें टाइगर रिजर्व के रूप में स्थापित किया गया था, ठीक है। बुक्सा टाइगर रिजर्व की उत्तरी सीमा भूटान के अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ लगती है, ठीक है। अब है हमारा क्वेश्चन नंबर दस और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें भी तीन स्टेटमेंट हैं, आपको बताने हैं कि इनमें से कौन से, ठीक है, सही है। तो पहली स्टेटमेंट है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड प्रमुख घास के मैदान की प्रजाति है। दूसरा, जीआईबी यानी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को आईयूसीएन रेड लिस्ट के तहत गंभीर रूप से संकटग्रस्त यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। और तीसरा, जीआईबी की जनसंख्या केवल राजस्थान की मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान तक ही सीमित है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक, डी एक दो तीन। तो इसका आंसर है ए केवल एक और दो, यानी कि ये जो तीसरा तीसरी स्टेटमेंट है कि जीआईबी की जनसंख्या केवल राजस्थान की मरुभूमि राष्ट्रीय उद्यान तक ही सीमित है, तो ये गलत है क्योंकि ये इसकी कुछ संख्या अन्य राज्यों में भी पाई जाती है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड राजस्थान का राज्य पक्षी है और भारत के सबसे गंभीर रूप से लुप्त प्राय पक्षी माना जाता है। यह घास के मैदान की प्रमुख प्रजाति मानी जाती है जो चरगाह पारिस्थितिकी प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। तो पहला इस हिसाब से स्टेटमेंट सही है। इसकी अधिकतम आबादी राजस्थान और गुजरात तक सीमित है। महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में यह प्रजाति कम संख्या में पाई जाती है। ऐसा न तो यानी कि राजस्थान से भी बाहर पाई जाती है, ठीक है। तो ये था इस प्रकार हमारा क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर। तो आज के दस क्वेश्चन यहीं पर समाप्त होते हैं। आपको कैसे लगे कमेंट कर कर जरूर बताएं। यदि आप कोई सुझाव यदि आप कोई सुझाव देना चाहते हैं, सजेशन देना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप कमेंट कर कर दे सकते हैं, जिसका हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ जो भी हिंदी माध्यम से तैयारी कर रहे हैं उनके उनके साथ इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं कल अगले दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, ठीक है। धन्यवाद।